गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Vishnudev sir unique online guru पर आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। और जो भी क्लास चल रही थी उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। देखिए, जो करणी व घातांक की क्लास है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के नज़रिए से, तो आप कोई भी क्लास मिस मत करिए। आपको वीडियो डेली मिल रहा है, इसको पूरा देखिए और देखने के बाद बाकायदे इसका नोट्स बनाइए। कोई समस्या हो तो डायरेक्ट आप संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए आइए, जहां तक हमने पढ़ा था उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। अब देखिए, करणी की बात कर रहे थे हम लोग, सर्ड्स पढ़ रहे थे। अब देखिए, उसमें अगर इस टाइप के सवाल बने, जैसे हम कहते हैं five three root five five three root five and so on infinitive तक बने, और आपसे कहा जाए इसका मान बताइए। अभी तक तो हम केवल करणी में या तो कोटि उसकी दो थी या तीन या चार, इस तरीके से कर रहे थे, लेकिन अब ऐसा है कि कोट बीच बीच से बदल जाए। यदि कोटि बदल जा रहा है, आप ये देखिए, यही जो नंबर्स हैं यही आगे रिपीट हो रहे हैं, यही नंबर्स आगे रिपीट हो रहा है। तो हम ऐसा करते हैं, पहले देखते हैं डिस्क्रिप्टिव, फिर डायरेक्ट देखेंगे कि कैसे सॉल्व होगा। हम ऐसा करते हैं, इसे x के बराबर मान लें। तो अब देखिए, x के बराबर मान लिए तो हमें यह पता चला इसको छोड़ के, अब देखिए इसको अगर हम ऐसे लिख दें root five three root five root five three root five and so on infinitive तक। अब देखिए, अगर इसको हम छोड़ दें, इसको ढक लें, तो देखिए इस मान में और इस मान में कोई परिवर्तन नहीं है, क्योंकि हमने पहले ही बताया था भैया, कल भी यही चर्चा कर रहे थे कि अगर समुद्र से एक लोटा पानी निकाल लिया जाए तो जल स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होगा। इस प्रकार ये अनंत तक है, तो अगर एक ले लिया जाए तो इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो अब देखिए, इसके स्थान पर हम यक्स लिख सकते हैं, तो ये देखिए x equal to root five three root five into x होगा। बात समझ में आ रही? अगली बार देखिए, इसका हम स्क्वायर करते हैं, अगर दोनों तरफ का हम स्क्वायर कर दें तो देखिए ये x square five three कोट फाइव x होगा।
अब अगले स्टेप में देखिए, यहां पे ये कोट थ्री है, तो एक बार फिर इन दोनों साइड का, लेफ्ट और राइट दोनों साइड का क्यूब कर देते हैं। जब क्यूब करेंगे तो देखिए यक्स स्क्वायर का क्यूब इक्वल टू फाइव का क्यूब इंटू फाइव एक्स हो गया। बात समझ में आ रही है? अब देखिए ये आपका हो गया x power six equal to x power six equal to five power four into x. बात समझ में आ रही? अब देखिए एक यक्स इससे कैंसिल हो गया, यहां पांच बचा। अब देखिए ये यक्स का जो मान होगा five power four by five हो गया। ये सीधे सीधे हमारी बात हो गई। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब देखिए यही सवाल को हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। आप देखो अब हम ये समझ गए कि इसकी जगह पे एक बार यक्स आएगा, आएगा, एक बार यक्स आएगा। तो अब एक बात देखिए, इस फाइव के लिए आप ऐसा पहले इरेज कर लें, फिर आगे देखते हैं। देखिए आपको ये समझ है, स्क्वायर करेंगे तो ये फाइव आ जाएगा, यहां स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए यहां ऐसा कर सकते हैं कि इस फाइव के लिए या तो इसको यक्स मान लीजिए, ये आपका यक्स इक्वल्स रूट फाइव और थ्री रूट फाइव एक्स हो गया। तो अब देखिए एक बार इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको पता है ये एक्स स्क्वायर हो गया। तो बाकी अब जब इसका क्यूब करेंगे, इसको निकालेंगे तो देखिए एक बार स्क्वायर होगा तो ये पांच हो जाएगा, जब क्यूब करेंगे तो यहां भी क्यूब होगा और इधर भी क्यूब होगा और ये फाइव एक्स हो जाएगा। तो ये एक्स एक बार कैंसिल हो जाएगा, ये टोटल सिक्स हो गया आपका। तो आप देखिए ये five power four into x है, एक्स कैंसिल हो गया, ये फाइव हो गया। तो सीधे सीधे ये एक्स बराबर आपका हो गया five power four by five. इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। इसके अलावा देखिए जैसे कभी-कभी, अभी तक तो हम डायरेक्ट नंबर दे रहे थे और वो सारे इनटू में थे, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि नंबर्स आपके प्लस में हों। जैसे देखिए, जैसे हम कहें twelve plus root twelve plus root twelve and so on infinitive तक। अगर इस तरह का नंबर्स हों और इनकी वैल्यू पूछी जाए तो आप पहला काम ये करेंगे कि जो अंदर की संख्या होगी इनका गुणनखंड इस तरीके से करेंगे कि इनके दोनों गुणनखंडों के बीच का अंतर एक आए। जैसे देखिए बारह को हम चार गुणे तीन लिख सकते हैं, ठीक है, बारह को हम चार गुणे तीन लिख सकते हैं। तो अब देखिए जब प्लस होगा तो ये बड़ा वाला मान और जब माइनस होगा तो ये छोटा वाला मान। बात समझ में आ रही? अब देखिए ये होता क्यों है ये हम लोग देख लेते हैं। फिर वही तरीका, हम पहले इसको x बराबर मान लेते हैं, x इक्वल टू इतना मान लिए। तो अब देखिए इस पूरे के जगह पे हम x लिख सकते हैं, यानी कि x equal to twelve plus x लिख सकते हैं हम लोग। अब देखिए दोनों तरफ का जब स्क्वायर करेंगे तो ये x स्क्वायर इक्वल टू आपका ट्वेल्व प्लस x हो गया। दोनों को एक साइड कर लीजिए तो ये x square minus x minus twelve equal to zero हो गया। आपका ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब सॉल्व करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को इस तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए बीच वाले को इस तरीके से तोड़ना होता है कि वो पहले और अंतिम के गुणनफल के बराबर आए और दोनों का योग इस बीच वाले के बराबर आए। तो देखिए इसको अगर हम तोड़ के ये four x plus three x minus twelve equal to zero लिख दें। अब देखिए इनमें से x कॉमन ले लें, ये x माइनस फोर हुआ और यहां से प्लस थ्री कॉमन ले लिए, x minus four equal to zero हो गया। अब इन दोनों में से हम x माइनस फोर कॉमन ले लेंगे तो आप ये देखिए यहाँ x बचा और यहाँ पे थ्री बचा, ये बराबर जीरो। एक बार इसको बराबर जीरो करेंगे तो x का मान माइनस थ्री आएगा, जो कि नहीं हो सकता क्योंकि करणी के अंदर से कोई भी वैल्यू आएगी तो वो पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर माइनस हुआ तो वो आपकी काल्पनिक संख्या हो जाएगी, जबकि ये काल्पनिक नहीं है। तो अब देखिए इसको बराबर जीरो करेंगे तो x बराबर आपका चार आया, ये आपका मान हो गया। बात समझ में आ रही है? अब देखिए ये इतना करने की आवश्यकता नहीं है, जब भी इस तरीके का मिलेगा और यहां बीच में आपका प्लस हो तो आप देखिए दो गुणनखंड ऐसा करना है जिससे हमें ये पता, गुणनखंड इस तरह करिए कि दोनों के गुणनखंडों के बीच का अंतर एक हो। जैसे ये चार गुणे तीन हो गया तो यहां प्लस है तो ये बड़ा वाला आंसर हो जाएगा, अगर यहां माइनस होता तो छोटा वाला आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। जैसे देखिए हम डायरेक्ट एक फार्मूला करके लिख देते हैं, जैसे हम कर दें x plus minus root x plus minus root x plus minus एंड सो ऑन इन्फिनिटिव। ठीक है, तो अब देखिए x का दो फैक्टर करेंगे, ये p और q कर दिए। ठीक है, यानी कि यहां पर आप कह सकते हो p is greater than q, या यहां पे एक बात और लिख सकते हैं कि p minus q equal to one, ये पता होना चाहिए। ये बातें हो गए। तो अगर प्लस होगा, प्लस में आपका आंसर जो होगा वो p होगा, जबकि अगर माइनस है यहां पे तो जो आंसर होगा वो आपका q होगा। बस इतनी ही बात जानिए, आपका सवाल हो जाएगा आसानी से। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, इस पे कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जैसे हम लिख दें root thirty plus root thirty plus root thirty and so on infinity. तो अब देखिए सीधा सीधा हमने इसका गुणनखंड किया, ये छह गुणे पांच हुआ, आंसर इसका छह हो गया। इसी प्रकार हम लिख दें छप्पन माइनस रूट छप्पन माइनस रूट छप्पन एंड सो ऑन इन्फिनिटी तक। तो अब देखिए इसका हम गुणनखंड करेंगे, आठ गुणे सात होगा, माइनस है तो छोटा वाला आंसर होगा। बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, और बाकी तो आप इसको लिख के क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के और सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आपके मन में प्रश्न ये भी उठ रहा होगा कि ऐसा भी हो सकता है कि दोनों का गुणनखंड का अंतर वन ना हो, ऐसा भी हो सकता है, तो उसका जो मान आएगा वो करणी में मान आएगा, वो हम बताते हैं आगे कि कैसे उसका मान आएगा। चलिए देखिए एक आप फार्मूला जानिए कि जैसे अगर इसके अंदर कोई संख्या हो, जैसे p है plus root p plus root p and so on infinity तक है, तो अब देखिए इसके लिए आप डायरेक्ट कर सकते हैं, अगर प्लस है तो आप एक फार्मूला याद रखिए, अंडर रूट आप करिए four p plus one plus one by two. अब कोई भी मान होगा उसका आंसर यही होगा, गुणनखंड हो या ना हो। जैसे हम आपको बताए थे कि रूट तीस प्लस रूट तीस, अब देखिए एंड सो ऑन इन्फिनिटी तक, तो अब देखिए तीस के यहाँ पी के जगह पे तीस लिखेंगे तो चार तिया बारह, एक सौ बीस और एक, एक सौ इक्कीस हो गया, प्लस वन बाई टू हो गया। अब देखिए एक सौ इक्कीस का जो वर्गमूल होगा ग्यारह प्लस एक हो गया बट्टे दो, आंसर देखिए छह आया कि नहीं आया।
आपका आंसर जो हुआ वो सिक्स हो गया। ये देखिए आराम से, वही बात हम यहां कह रहे थे कि आप इसका गुणनखंड कर लीजिए, प्लस है तो ये बड़ा वाला हो जाएगा। बात समझ में आ गई। चलिए दूसरी बात समझिए, अगर यहीं पर ये माइनस हो जाए तो देखिए ये पूरी बात वही रहेगी, यहां पर माइनस लगा दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा। जैसे देखिए इसी एग्जाम्पल में हम यहां माइनस करके कर दें, इन्फिनिटी तक कर दिए। अब देखिए तीन या तीस का गुणा चार में किए 120, एक जोड़े 121, 121 यहां केवल माइनस वन कर देना है, हमारा आंसर बदल गया। 121 का वर्गमूल 11 हुआ, 11 से एक आपने माइनस किया 10 हुआ, दस बट्टे दो काट दिए पांच हो गया, आंसर आपका आ गया, आंसर आपका आया पांच। अब आप देखो हमने कहा था कि इसका गुणनखंड कर लीजिए, और गुणनखंड करने के बाद अगर ये माइनस है तो छोटा वाला, प्लस होगा तो बड़ा वाला, सीधे सीधे आपका आंसर हो जाएगा। चलिए एक सवाल देखिए, जैसे हम कह दें root seven plus root seven plus root seven plus and so on infinitive. अब देखिए इसका मान हमें निकालना है, तो अब देखिए इसका मान निकालने के लिए हमें पता है कि under root four P plus one plus one by two करना है। तो अब देखिए ये हो गया सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस एक उनतीस हो गया, यानी कि इसका मान जो हुआ ये रूट उनतीस प्लस वन बाई टू हो गया। एक तो ये तरीका आप कर सकते हो। अब देखिए कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ये करणी में मान ना दे के ये ऐसा कर सकता है कि उसकी वैल्यू आपका डेसिमल में दे दे सॉल्व करके। तो या तो आप रूट उनतीस का आप वर्गमूल निकालिए, दशमलव में निकालिए दो अंक तक, उसके बाद में इसको, या तो देखिए रूट उनतीस है तो इसका अगर लगभग में मान निकालना हो तो देखिए कैसे निकालेंगे। ये रूट उनतीस है, इसका नियर अबाउट मान निकालना हो, लगभग में मान, तो आप ये देख लो ये संख्या किसके किसके वर्ग में है, यानी कि ये रूट पच्चीस और रूट छत्तीस के अंदर है। बात समझ में आ रही है? जो रूट उनतीस है, रूट पच्चीस और रूट छत्तीस के बीच की संख्या है कहीं की। तो अब देखिए इसका नियर अबाउट जो मान होगा, रूट पच्चीस को आप पांच लिख सकते हो, बात क्लियर है? रूट पच्चीस को पांच लिख लीजिए और बीच में प्लस कर लीजिए। उसके बाद देखिए इसका इसका अंतर निकाल लीजिए। देखिए उनतीस से पच्चीस जाएगा, चार बचेगा, वो यहां लिख लीजिए। फिर इन दोनों का अंतर निकाल लीजिए, इसमें से छत्तीस से पच्चीस गया, ग्यारह आया, यानी कि ये जो मान हो गया पांच प्लस चार बटे ग्यारह रूट उनतीस का लगभग मान होगा। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, जैसे इसे हम कर दें पांच प्लस चार से भाग देंगे ग्यारह तिया तैंतीस, सात बचा ग्यारह छक्का छाछठ हो गया, चार बचा फिर ग्यारह तिया, यानी कि इसका जो लगभग मान होगा पांच दशमलव तीन छह तीन इसका लगभग मान होगा। अब आप इसका टोटल का लगभग मान निकालना हो तो यहां मान कर सकते हैं पांच दशमलव तीन छह तीन धन एक बटे दो कर सकते हैं। अब देखिए ये जो मान हो गया छह दशमलव तीन छह तीन हुआ बटे दो, दो से भाग दे दिए तीन दशमलव एक आठ एक, लगभग यही आपका आंसर आएगा, लगभग यही आपका आंसर आएगा। तो देखिए इसको इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। आइए भैया अगला एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पे root eleven minus root eleven minus root eleven and so on infinitive तक। अब आप ये देखो भैया इसका मान निकालना है तो हमने क्या बताया, under root four P plus one minus one upon two. अगर यहां प्लस होगा तो यहां प्लस कर देंगे, माइनस होगा तो माइनस कर देंगे। अब देखिए ग्यारह चौक चौवालीस एक पैंतालीस हो गया, यानी कि रूट पैंतालीस minus one by two. Answer में आपको ऐसे भी दे सकता है, ऐसा भी दे सकता है, या आपको ऐसे भी कर सकता है कि दो नंबरों के बीच में आपसे कह सकता है, जैसे कह दे इसको यक्स मान ले, मान लीजिए यक्स बराबर इतना, तो आपसे पहला ऑप्शन ये कह सकता है x three less than three point five, ऐसे भी कर सकता है। या आपसे ये कह सकता है दूसरा ऑप्शन तीन दशमलव पांच इज लेस देन चार, या तीसरा ऑप्शन ये कह सकता है आपका दो दशमलव पांच less than x is less than तीन दशमलव जीरो, और चौथा ऑप्शन कह सकता है नन ऑफ दिस. अब देखिए आपको टिक करना, या तो मान इसका दशमलव में दे सकता है, या ऑप्शन ऐसे दे सकता है, या सीधे सीधे ऑप्शन ऐसे दे सकता है। तो अब देखिए सबसे पहला काम हम ये करते हैं कि ये कैसे होगा। तो अब ये देखिए ये जो रूट पैंतालीस है, ये, ये वर्गमूल जो आएगा रूट पैंतालीस का, यानी कि रूट पैंतालीस जो होगा रूट छत्तीस और रूट उनचास के बीच में होगा।
यानी कि छह व सात के बीच में होगा। तो अब देखिए पहले हम छोटा वाला मान ले लिए, हम पहले छह ले लिए, तो अब देखिए छह से एक जाएगा पांच होगा, पांच का आधा दो दशमलव पांच होगा, ठीक है। उसके बाद में हमने सात ले लिया तो सात से एक गया छह हुआ, छह का आधा तीन हो गया, यानी कि ये जो वैल्यू होगी टोटल दो दशमलव पांच व तीन के बीच में होगी। आप सीधे सीधे आंसर टिक कर देंगे कि भैया ये दोनों मान जो इसका होगा दो दशमलव पांच और तीन के बीच में होगा। एक तो ये, या तो ऐसे ऑप्शन रहे टिक कर दीजिए, इस तरीके से होगा टिक कर लीजिए, या आप नियर अबाउट मान निकाल लीजिए। देखिए छत्तीस का वर्गमूल छह हुआ और इन दोनों का, इन दोनों का अंतर जो है वो आपका नौ हुआ, नौ बटे, और इन दोनों का जो अंतर है वो आपका तेरह हो गया। देखिए यहां छत्तीस तेरह उनचास, ये तेरह हो गया। तो अब देखिए छह, ये देखिए छह तेरह छह अठहत्तर हो गया, बारह बचा एक सौ बीस हुआ और तेरह नवा एक सौ सत्रह, यानी कि इसका जो लगभग मान होगा छह दशमलव छह नौ होगा। बात समझ में आ रही है? छह दशमलव छह नौ होगा। अब एक इसमें से माइनस कर दीजिए, पांच दशमलव छह नौ होगा, बट्टे दो कर दीजिए तो देखिए दो दूनी चार हो गया, एक बचा दो अट्ठे सोलह, दो चौका, यानी कि लगभग इसका जो मान होगा वो दो दशमलव आठ चार होगा। बात समझ में आ रही भैया? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नियर अबाउट मान निकालने आना चाहिए। इस तरीके से आप किसी भी करणी की संख्या का नियर अबाउट यानी कि लगभग का मान निकाल सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। चलिए अब देखिए हमने दो बातें बता दी। दो बातें कौन कौन सी? एक तो हमने बताया करणी में प्लस होगा तब कैसे सॉल्व करेंगे और करणी में माइनस होगा तब कैसे सॉल्व करेंगे। अब ऐसा भी आजकल का जो ट्रेंड है कि आजकल तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसे देखिए आपसे ये कह दे root five plus root five minus root five plus root five minus root five, इस तरीके से दे के भी आपसे मान पूछा जा रहा। अभी आप क्या देख रहे थे, या तो प्लस था या तो माइनस था, या तो जोड़ था या तो घटाना था, लेकिन अब की बार क्या है, प्लस भी है और माइनस भी है। तो अब देखिए अगर इस तरह का हो, आप समझ लीजिए इसके लिए क्या करेंगे। जैसे देखिए मान लीजिए Root x plus root x minus root x plus root x minus root x, इस तरीके से अनंत तक दिया हो तो इसका जो मान होगा ये आप समझिए कैसे करेंगे। इसका मान ये आपको फार्मूला याद होना चाहिए, याद नहीं होगा तो देखिए इसको अगर प्रूफ करने जाएं तो थोड़ा समय लगेगा, आपको प्रूफिंग की कोई जरूरत नहीं, आप केवल जानते रहिए कि होता कैसे है। इसका मान देखिए आप करिए फोर पी प्लस थ्री, अगर यहां पहले प्लस है तो यहां प्लस कर दीजिए, और अगर माइनस है तो माइनस कर लीजिए। ये देखिए बाई टू हो गया, ये आपका सॉरी सॉरी यहां पे ये फोर पी माइनस थ्री होगा, फोर पी माइनस थ्री और प्लस वन बाई टू, यानी कि इसका जो मान होगा वो four p minus three plus one by two. जैसे इसका मान निकालना है तो आप देखिए पांच चौक बीस हो गया, बीस से तीन गया, रूट सत्रह प्लस वन बाई टू इसका आंसर हो गया। बात समझ में आ रही? आप इसको चाहें तो रूट सेवनटीन का लगभग मान निकाल लीजिए और यहां रख दीजिए, उसकी वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए रूट सेवनटीन का लगभग मान कितना होगा, एक बार और बताते हैं। जैसे सेवनटीन है तो देखिए ये रूट सोलह और रूट पच्चीस के बीच में है, तो रूट सोलह का मान चार हो गया, चार से बड़ा ही होगा सत्रह का मान। अब देखिए इन दोनों का जो अंतर हुआ एक हुआ, और इन दोनों का जो अंतर हुआ वो नौ हुआ, यानी कि चार दशमलव नौ कन्ने नौ, चार दशमलव एक एक इसका लगभग मान आएगा। बात समझ में आई? यानी कि आप ये कह सकते हैं कि पाँच दशमलव एक एक बटे दो ये आपका लगभग मान आ जाएगा। बात समझ में आ गई? ये पहली कंडीशन कि भैया ये देखिए कि पहले प्लस हो बाद में माइनस हो, या तो आपका इस तरीके से सवाल पूछ लिया जाए, जैसे आपसे ये पूछ लिया जाए, जैसे इस तरीके से x minus root x plus root x minus root x and so on infinitive, यानी कि पहले जो हो वो आपका माइनस हो, बाद में ये मान प्लस हो। तो अब आप देखिए इसके लिए आप करिए under root four p minus three, और देखिए यहां पहले प्लस होगा तो यहां प्लस वन होगा, माइनस होगा तो माइनस वन बाई टू। ये आप चार फार्मूले हैं, इन चारों को याद रखिए। बात समझ में आ गई? अब देखिए जैसे इस पे एग्जांपल देखिए, जैसे हम कहते हैं root seven minus root seven plus root seven minus root seven, ये देखिए इस तरीके से कर दें एंड सो ऑन इन्फिनिटी तक। अब देखिए इसका जो मान होगा ये आपका सात चौक अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस से तीन गया आपका हो गया पच्चीस।
ठीक है, सात चौक अट्ठाईस हुआ, अट्ठाईस से तीन गया पच्चीस हुआ, रूट पच्चीस माइनस वन बाई टू हो गया, यानी कि पच्चीस का वर्गमूल पाँच हुआ, पाँच से एक गया चार, चार बट्टे दो, यानी कि इसका मान लगभग आपका लगभग क्या एक्यूरेट आपका दो आएगा। बात समझ में आ रही है? तो ये रही आज की बातें। देखिए ये चारों फार्मूले आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में इससे एक सवाल हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। चारों का एक बार और लिख देते हैं, उसके बाद में आज की क्लास यहीं रोकते हैं। देखिए कंडीशन पहले, या तो root x plus root x plus root x and so on infinity हो, तो इसके लिए आपको करना under root four p plus one plus one by two, या यही root x minus root x minus root x minus root x and so on infinitive, तो इसके लिए four p plus one minus one by two. या तीसरी कंडीशन देखिए, root x plus root x minus root x plus root x इस तरीके से होगा एंड सो ऑन इन्फिनिटिव तक, तो इसके लिए आपको लिखना होगा under root four p minus three plus one by two हो गया। इसी प्रकार अगर यहां पर इसको इरेज करते हैं, चौथी बात जो है, अगर इस तरीके से दिया हो root x minus root x plus root x and so on infinity तक, तो आप कह देंगे under root four p minus three minus है तो माइनस वन बाई टू, ये आपका आंसर होगा। तो ये चारों बातें आपको पता होना चाहिए। इन चारों से कभी ना कभी एग्जाम में अक्सर एक सवाल आपसे मिल जाएगा, किसी पे मिल जाए, एक सवाल मिलना तय है। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। और आप लगातार पढ़ते रहिए, पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद में कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट के द्वारा आप बता सकते हैं। ठीक है, चलिए साहब, बाय बाय, टेक केयर।